हेलो नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Hindi Indian technology में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको Samsung J2 Core में FRP लॉक को कैसे अनलॉक करते हैं इसके बारे में इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखना। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लेना। तो यहाँ पर दोस्तों हमको पैटर्न नहीं पता तो इसलिए ईमेल का हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जब हम गूगल का यूज़ करते हैं ईमेल का तो यहाँ पर हमको एक ईमेल डालने का ऑप्शन आ रहा है जो हमें ईमेल नहीं पता है। तो इस तरह की FRP लॉक को हम कैसे अनलॉक करेंगे इसी के बारे में इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आपको दो चीज़ें बना के रखनी है। सबसे पहली चीज़ जो है वो आपको अपने फ़ोन में एक सिम डाल के रखनी है, एक या दो सिम आपको डाल के रखनी है। और दूसरी चीज़ जो है वो है एक माइक्रोसॉफ्ट पर एक ईमेल आईडी बना कर रखना, यानी कि जिस तरह से हम गूगल पर ईमेल आईडी बनाते हैं उसी तरह से माइक्रोसॉफ्ट के भी हम एक आईडी बनाकर रखेंगे। इसका भी यूज़ इसमें होने वाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सिम भी कनेक्ट है और वाईफाई भी कनेक्ट है। तो सबसे पहले हम इमरजेंसी पर जाएंगे। इमरजेंसी पर जाने के बाद यहाँ पर आपको एक नंबर डायल करना है। आपको सिर्फ एक ही नंबर डायल करना है, 112, और अदरवाइज़ आप कोई दूसरा नंबर डायल करते हैं तो वो डायल नहीं होगा, इसलिए आपको 112 ही नंबर डायल करना है। तो चलिए यहाँ से हम 112 नंबर डायल कर लेते हैं। डायल करने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है जब तक कॉल रिसीव ना हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर कि कॉल रिसीव हो चुकी है। अब यहाँ पर ऊपर साइड में थ्री डॉट बटन बनी हुई है, इस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद नीचे सेंड मैसेज लिखा हुआ है, इस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको एक लिखना है W W W dot YouTube dot com. यहाँ पर आपको W W W dot YouTube dot com लिखना है और सेंड कर देना। तो चलिए पहली ट्रिक जो है वो हम यूट्यूब से करके देखते हैं। तो यहाँ पर आपको इस पर इस लिंक पर टैप कर देना है। टैप करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं ये यूट्यूब ओपन नहीं हो रहा है, यानी कि हमारा यूट्यूब वर्क नहीं कर रहा है। तो चलिए इसी में मैं आपको दूसरी ट्रिक भी बता देता हूँ। अगर यूट्यूब वर्क नहीं करता तो, तो आपको उस लिंक पर टैप करके रखना है। उसके बाद शेयर लिखा हुआ है, इस पर टैप कर देना है। अब यहाँ पर नीचे देखिए जी ईमेल का ऑप्शन आ रहा है, उस पर टैप कर देंगे। टैप करने के बाद यहाँ से हम इसे नेक्स्ट या स्किप कर देंगे। अब यहाँ पर आपको एडेड ईमेल लिखा हुआ आ रहा है ऊपर, उस पर टैप करेंगे और यहाँ पर ऊपर से दूसरा नंबर जो ऑप्शन है उस पर टैप करेंगे। मैंने आपको बताया था कि एक माइक्रोसॉफ्ट की मेल आईडी आपको बनाना है, तो वो मेल आईडी आपको यहाँ पर डालनी है और माइक्रोसॉफ्ट में आपको लॉगिन कर लेना है। मेल आईडी आप गूगल से बना सकते हैं। गूगल में आप माइक्रोसॉफ्ट लॉगिन या साइनअप कर लिखेंगे, उस पर आप मेल आईडी बना लेंगे। मेल आईडी डालने के बाद यहाँ पर आपको एक पासवर्ड डालना है जो आपने उस मेल आईडी में डाला होगा। तो यहाँ पर हम पासवर्ड डाल के साइन अप कर लेते हैं।
यहाँ पर हमने मेल आईडी डाल ली है। यहाँ पर अब थोड़ा सा वेट करेंगे, उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट पर टैप कर देंगे। टैप करने के बाद एक बार फिर से नेक्स्ट पर टैप करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी ईमेल आईडी ऐड हो चुकी है। उसके बाद नीचे टेक में लिखा हुआ इस पर टैप करेंगे और ऊपर थ्री डॉट बटन बनी हुई है, इस पर टैप करके हेल्प एंड फीडबैक पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद यहाँ पर हम सर्च करेंगे डिसेबल। यहाँ पर हम लिखेंगे डिसेबल और पहले वाले ऑप्शन पर टैप कर देंगे। टैप करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस आपके सामने आएगा। अब हम इसे ऊपर करेंगे और यहाँ पर टैप टू सेटिंग लिखा हुआ है, इस पर टैप कर देंगे। टैप करने के बाद हम सबसे नीचे जाएंगे और यूट्यूब पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद इसे हम थोड़ा सा ऊपर करेंगे और नोटिफिकेशन लिखा हुआ है, नोटिफिकेशन पर हम टैप करेंगे। टैप करने के बाद सबसे लास्ट में मोर सेटिंग ऐप लिखा हुआ है, इस पर टैप कर देंगे। टैप करने के बाद सबसे लास्ट में अबाउट लिखा हुआ है, तो हम अबाउट पर टैप करेंगे और ऊपर से जो तीसरा नंबर है यूट्यूब टर्म ऑफ सर्विस, इस पर टैप कर देंगे। तो इस तरह से दोस्तों हम ब्राउज़र में आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले गूगल सर्च कर लेना है। अब यहाँ पर हम एक फ़ाइल सर्च करेंगे जिसका नाम है वी एन रोम। तो यहाँ पर हम वी एन रोम सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद पहले वाले ऑप्शन पर टैप कर देंगे। ये हमारा Samsung J2 Core है, इसका मॉडल नंबर 8.1.0 है। इसका एंड्रॉयड वर्जन 8.1.0, तो इसलिए हम एंड्रॉयड वर्जन 8.9 यहाँ से डाउनलोड करेंगे। तो यहाँ से हमारी फ़ाइल जो है वो डाउनलोड होना स्टार्ट अभी हो जाएगी। तो यहाँ से हम इसे अलाउ कर देंगे। अलाउ करने के बाद यहाँ से इसे हम कैंसिल कर देंगे। बैक करने के बाद यहाँ पर आपको एक दूसरी फ़ाइल डाउनलोड करनी है जिसका नाम है Frp Bypass. पहली फ़ाइल जो आपको डाउनलोड करनी है वो एंड्रॉयड वर्जन 8.9 करनी है और दूसरी Frp Bypass. तो यहाँ से आपको दो फाइलें दोनों डाउनलोड कर ली हैं। अब बुकमार्क में जाएंगे और उसके बाद हिस्ट्री में, फिर डाउनलोड हिस्ट्री में टैप करेंगे और फिर फाइल में। तो यहाँ पर हम दोनों फाइल डाउनलोड हो चुकी हैं। तो सबसे पहले आपको गूगल अकाउंट मैनेजर इंस्टॉल करना है, जिसके लिए आपको सेटिंग में जाना पड़ेगा और अननोन सोर्स को इनेबल करना होगा। अब यहाँ से हम गूगल अकाउंट मैनेजर को इंस्टॉल करेंगे और डन पर टैप कर देंगे। इसके बाद Frp लॉक को भी हम इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद इसे हम ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर थ्री डॉट बटन बन के आ रही, इस पर टैप करेंगे और ब्राउज़र साइन इन पर टैप कर देंगे। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको एक ईमेल आईडी डालने का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पर हम कोई भी न्यू क्रिएट की हुई ईमेल आईडी यहाँ पर डाल देंगे। ईमेल आईडी डालने के बाद यहाँ पर हम पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेंगे।
तो यहाँ पर हमने ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के यहाँ पर लॉगिन कर लिया है। अब हम अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों यहाँ से हमारा फ़ोन रीस्टार्ट हो चुका है। अब हम फिर से वही प्रोसेस करेंगे। सबसे पहले स्टार्ट पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद नेक्स्ट पर टैप करेंगे, फिर एग्री पर टैप कर देंगे और थोड़ा सा वेट करेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर अकाउंट एडेड लिखकर आ रहा है। तो यहाँ पर अकाउंट एडेड लिखकर आ रहा है। उसके बाद हम नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे और यहाँ पर हम टैप करेंगे। टैप करने के बाद यहाँ से आप लॉक लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। स्किप करने के बाद यहाँ से आप नो थैंक्स या कंटिन्यू पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद एक बार फिर से कंटिन्यू पर टैप करेंगे और फिर मोर पर टैप करेंगे और उसके बाद एक्सेप्ट कर लेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद फिनिश पर टैप कर देंगे। टैप करने के बाद यहाँ पर हमको दोनों सिम आप दिखा रहा है, उस पर डन पर टैप कर देंगे और यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे। इसके बाद हम लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे। जो भी लैंग्वेज आपको सिलेक्ट करनी है वो सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद कंटिन्यू पर टैप कर देंगे और यहाँ से इसे स्किप भी कर देंगे। स्किप करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे और यहाँ पर जो एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है उसे अनटिक कर देंगे और फिनिश पर टैप कर देंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे फ़ोन से F R P lock unlock हो चुका है। तो चलिए यहाँ से हम इसका आपको मॉडल नंबर दिखा देते हैं कि ये Samsung J2 जिसका एंड्रॉयड वर्जन 8.1.0 है। तो यहाँ से हम अबाउट में चलते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका मॉडल नंबर Samsung J260G और एंड्रॉयड वर्जन 8.1.0 है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आज का वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा।